दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है विनंदर है आपके अपने यूटूब चैनल आर्याने इस्टूट लहाबाद में दोस्तों जैसा की बोड़ पर आप देख पा रहे हैं आपकी बीच में सफल बैच की अगली स्रिंखला देख पा रहे हैं हम प्रतेक सफल बैच में फिलाल के लिए अभी जर्चा कर रहे हैं बाल विकास इवम सीखने की प्रक्रिया पर आपका स्लेबस अल्रेडी मैंने डिसकस कर दिया है स्लेबस की बाद पहले क्लास आपकी बीच में मैंने कल रात को प्रवाइड किया दूसरी class की सरिंकला आपके बीच में जा रही है आप देख पा रहे हैं अच्छा एक चीज़ आपने जो पहली class में देखा था तो बाल विकास के अर्थ को देखा था ठेक है चुकि आपको पता है आप सबसे पहले अगर आप education को पढ़ रहे हैं या कहा जहें बाल विकास की प्रक्रिया को पड़ रहे हैं तो पहला टॉपिक आपका होता है कि बाल विकास का अर्थ यानि मेनिंग आप चाइल्ड डिबलप्मेंट ठीक है हमने इसे आपके बीच में बखुवी डिसकस किया था अचा एक चीज और मैंने आपको कहा था बाल मनो वेग्ञाने की परिभासा तक हमने आपके बीच में डिसकस किया था उसी के आगे हम आपके बीच में डिसकस करने जा रहे हैं यहाँ देखिए आपके बीच में कहा जा रहा है बाल विकास की अवस्थाएं stage of child development ठीक है अच्छा यहाँ देखिए सबसी उपर लिखा गया है एक important fact कहा जा रहा है प्रतीक बालत का जन्म विकासील प्राणी की रूपे होता है और जीवन परियंत उसका विकास चलता रहता है ठीक है यह चीज़ें आपको पता है कोई भी प्राणी हो या कोई भी छोटा सा बच्चा हो ठीक है उसका जो विकास है वो अनवरत कहा जाए या जीवन परियंत चलता रहता है देखे और यहाँ कहा जा रहा है उसके निचे हलाकि यह चीजे तो हमने आपको कल ही बता दिया था ठेक है जब सामको क्लासें आपके बीश में हम प्रोवाइड कर रहे थे देखे यहाँ अब और भी महतुपोड फैक्ट है आपके बीश में हमने चार अवस्थाओं का निधारण किया है यह जो चार अवस्थाओं है यह किस मनोवेग्यानिक के अनुसार है अरनिश्ट जोन्स के अनुसार अवस्थाओं का विवाजन आपसे एक टुमबर के सोर अवस्था और प्रोड अवस्था यानि चार अवस्थाओं का निर्धारण किस ने किया है या इस तरह से पूछा जा सकता है कि अरनिश्ट जोन्स के अनुसार अवस्थाओं का विवाजन करिये इसी तरह से पूछा जाएगा ठेक है कैसे मैंने कहा आपसे पूछा जा स कि अरनिष्ट जोन्स के अंसार कौन-कौन से अवस्थाओं का विभाजन किया गया है। ठीक है ये एक नंबर में या दो नंबर में पूछा जा सकता है। तो सबसे पहला आपके वीश में आ रहा है देखे सैस्वा वस्था जिसे हम इन फैंसी कह सकते हैं। अचा आप से पूछा जा सकता है कि सैस्वा वस्था कि जो उम्र होती है वह कितनी होती है। जन्म से 5-6 वरस तक होती है। अनगिनत बार पूछा गया कुश्चन्स है कि सैस्वा वस्था कि जो एज होती है जो उम्र होती है वह कितनी होगी। तो आप कहेंगे सैस्वावस्था कि जो हमारी उम्र है वो जन्म से यानि जब बच्चा प्रिथिवी पर जन्म लेता है तब से उसका जो सैस्व काल है वो शुरू होता है अब ध्यान दिजिएगा जैसे सैसो काल के पहले जब बच्चा मा की गर्व में होता है तो उसका गर्भावस्था कहलाता है ठीक है अच्छा यहां और आगे देखें हमने कहां आपसे आपसे पुछा जा सकता है कि सैसो आवस्था मिन्स इनफैंसी जन्म से 5 या 6 वर्ष इसकी एज होती है ठीक है इसी की क्रम में यहां देख पा रहे हैं बाल्या वस्था मिन्स चाइल्ड हुड की अगर हम बात करें तो यहां 6 से 11 या 12 वर्ष इसकी एज होती है ठीक है पुछा जा सकता है यहां आप इंग्लिस वर्ष को भी थोड़ा सा ध्यान देंगे पुछा जा सकता इंफैंसी को ठीक है जैसे हिंदी ना दे करके इंफैंसी ही आपसे पूछ लिया जाता है ठीक है तो इसलिए हमने दोनों चीजों को लिख रखा है Infancy means जन्म से 5 या 6 वर्स बाले अवस्था means childhood हम कह सकते हैं हमने आपको कल के lecture में आपको बता दिया था कि childhood के age जो होती है वो 6 से 11 या 12 वर्स होती है ठीक है यहाँ आगे हम बात करें अगर किसोरा वस्था को आप देख पा रहे हैं किसोरा वस्था means adolescence हम कह सकते हैं 12 से 18 वर्स इसके age होती है पूछा जा सकता है अगर देखा जाए यह 4 वस्थाएं जो है आपने आप में काफी महतपूर है कभी भी किसी भी वस्था से कोश सिर्फ पूछ लिया जाता है डिरेक्ली पूछ लिया जाता है कि बाले अवस्था के age क्या होती है 6 से 11 या 12 वर्स आप कह सकते हैं और भी पूछ लिया जाता है कि किसोरा वस्था means adolescence के age कितनी होती है तो आप कहेंगे 12 से 18 वस्था हम बार बार फोकस क्यों कर रहे हैं क्योंकि ये चीज़ें आपके लिए महत पूर्ड हैं परिक्षा के द्रिश्ट से ये बहुत महत पूर्ड हैं यहाँ प्रोड़ा वस्था के हम बात करें जिस अवस्था में आज आप हैं आप अगर बात करें हम तो पूरी तरह से प्रोड़ हो चुके हैं प्रोड़ा वस्था adulthood हम कह सकते हैं और इसकी जो ways होती है वो 18 वर्स के बाद होती है ये तो अवस्थाओं का निर्धारण था अभी तक ये उपर की चीज़ें आप छोड़ दीजिए ये चारो अवस्थाएं जो आपके लिए है ये अपने आप में काफी मानी जानी चीज़े होती है ये हर बार परिक्षाओं में पूछा जाता है ठेक है इसलिए आप अभी आपके पास वक्त है समय है ठेक है आप इन चीज़ों को देख लेजिए चलिए और चीज़ें हम बताएं आपसे ये आपके यूपीटेट और सीटेट जिसी जब परिक्षाओं को आप देने अबस्ता बाले अबस्ता सैसो वस्ता किसी भी एस को पूछ लिया जाएगा और चार आपसन दे दिये जाएंगे कि आप इन में से सेलेक्ट करेंगे तो जब आपको ये जीज़ें याद रहेंगे तो फाइनली आप तुरंत कर ले जाएंगे अगर आपको थोड़ा बहुत अब समझ सकते हैं कि 25 परसंट चांसे सोते हैं कि सही होने के बाकिया दर्वाइस हम तो अपनी तरफ से पूरी कोशिस कर रहे हैं अगर आपको सफल बैच जोइन करना है तो मातर 220 रुपे प्राइज है हम सफल बैच के दौरान मॉडल पेपर प्रिवीस येर पेपर लाइप प्लस रिकारडड क्लासे हैं और सारी सबजेक्ट की नोट्स है जोइन करने के लिए लिंक आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है अगर आपको दिक्कत हो रही है तो मैंने नंबर आपके बीच में दिया है 94, 92, 33, 10, 33 पर आप संपर करिएगा हम आपकी चीजे तो हो गए अब सैस्वावस्था के संदरोब में कुछ मनोवैग्यानिकों ने अपने अपने मत दिया हैं तेखिए एक चीज और कहेंगे हमने जब आपकी बीच में सुबह बाल विकास का कल जब साम को वीडियो दिया था तो मिनिंग आप चैल्ड डिबलोप्मेंट यानि बाल विकास के अर्थ के तहट हमने तिन चार मनोवैग्यानिकों के नाम आपको बताया थे हमें लगता है कि हमने क्रोवेंट को बताया था जेम्स ड्रेवर को बताया था इसकेनर को और गैरिसन को ये चार मनोवैग्यानिकों का डिसकस मैंने किया था ठीक है अब एक जो और नोट करिएगा, यह जो मैंने चारों वेग्यानिकों को बताया था, यह चारों मनोवेग्यानिक अपने आप में, जो है बाल विकास के अर्थों में महत्वपूर हैं, लेकिन यह जो आपका child psychology है, चाहे आप education first के बात करें, हम कहें अगर चाहे बाल विकास के बात करें चाहे आप सिक्षण अधिगम के सिधान्त की बात करें, दोनों education first बाल विकास और सिक्षण अधिगम के सिधान्त education second paper, ठीक है, इन दोनों में तमाम ऐसे मनोवेग्यानिक आएंगे, जिनके नाम अभी आपने सुना नहीं होगा, ठीक है, इसलिए यह जो मैंने नाम यहां ल important period of life, जीवन का सबसे महतुपूर काल है, एक नंबर की question में अनगिनत बार पूछा गया question है, कि जीवन का सबसे महतुपूर काल कौन सा होता है, तो आप कहेंगे सैस्वावस्था, जिसे हम जन्म से जो है 5 ये 6 वर्स बताते हैं, अब यहां आपके मन में आ रहा होगा, कि आ सबसे महतुपूर काल क्यों कहा जाता है, ध्यान दिजिएगा, हमने आप से कहा, कि एक नंबर में आप से पूछा जाता है, कि जीवन का सबसे महतुपूर काल हमकी सवस्था को कहते हैं, सैस्वावस्था को, आप यहां पता है, कोई भी बालक जब होगा, जब 5 ये 6 वर्स क होता है, जब उसका जब प्रतिवी पर होता है, तो वो हर किसी के लिए महतुपूर होता है, ठीक है, कोई भी किसी तरफ से आता है, तो लोग उसे गोद में उठा लेते हैं, ठीक है, तो का जब 6 वर्स के उपर हो जाता है, तो हमें तो नहीं लगता कि कोई इस तरह की बाते होती होंगी ठिक है इसलिए हलाकि जीवन का सबसे महतुपूर काल मैंने आपको बता दिया आप फैनली इसी को ध्यान रखिएगा यह आपसे अनगीनत बार पूछा गया है चाहे आप U P Tag को ले लिजीे, चहे आप सी ट Tag को ले लिजीë, ठेक है, चहे आप अपने DLA प्रतम समिश्टर को ले लिजीए, ठेक है, आप से पूचह जाता है कि जीवन का सबसे महतफूर बुड काल कौन सा होता है, अभी जीवन का सबसे महतुपूर काल है कौन सैसो आवस्था अब यहां देखिए कुछ महतुपूर परिभासा हैं आपके बीच में है ठीक है देखिए सबसे पहली परिभासा न्यूमेन के अनुसार आ रही है अभी ये साइंटिस्ट आपके बीच में नए नजर आ रहे होंगे थोड़ा सा इनके नाम को देख कर आपको हसी आ रही होगी लेकिन यहां मैंने जितने भी नूमेन है फ्रायड महोदे हैं एडलर हैं क्रो एंड क्रो हैं क्रो एंड क्रो आप उसे कल भी मिले थे यानि जब हम बाल विकास के अर्थ की बात आप से कर रहे थे तो वहाँ भी मैंने इनके परिभासा आपके बीच प्रोवाइड किया था ठेक है और आज भी है देखें नूमेन होदे कह रहे हैं मैंने कहा था आपसे कि अगर आप से पूछा जाए कि सहस्वावस्था कि किसी एक मनुवए ज़्यानिक के अनुसार आप परिभासा को लखें आपको नहीं आ रहे है तो आप परिशान न होई मैंने कहा आपसे आप किसी भी साइंटिस्ट का नाम लखकर कि आप अपने अनुसार परिभासा लख दीजीए जैसे मैंने कल आपको बताया था आप छर्रे के अनुसार लिख दीजिए प्याले के अनुसार कोई भी ऐसा नाम लिख दीजिए जैसा लगे कि हाँ ये पुराने नाम है बहुत ऐसा तो है नहीं कि जो आपकी कॉपी को चिक कर रहे हैं उन्हें सब कुछ आ ही रहा है ठेक ऐसा नहीं होता है इसलिए आप किसी भी नाम को जो परिभासा आप लेखें वो परिभासा सैस्वा वस्था से सटीक होनी चाहिए ऐसा नहों कि आप परिभासा लेखें सैस्वा वस्था का और correlate कर रहे हैं वो बाल्य अवस्था का अगर ऐसा होता है तो तुरंते हैं वो खर्रा काट के आगे निकल जाएंगे इसलिए आप समझेए मैंने कहां आप से newman के अनुसार परिभासा है पांच वर्स की अवस्था सरीर तथा मस्तिस्क के लिए बड़ी ग्रहण सील होती है क्या मतलब इस परिभासा का एक छोटा सा बालक होता है आपने देखा होगा अगर आपकी घर में होगा अगर आप डीरेड करने जा रहे हैं और चाइड साइकलोजी आप पढ़ रहे हैं तो आप एक छोटे से बच्चे को केंद्र बिंद मानकर पढ़ाई करिए ठेक है एक छोटे से बच्चे को उसी कहा आप आखलन करिए कि ये बच्चा किस तरह से विहयव कर रहा है जो क्लासें हाँ से दी जा रहे है आप यही क्लास ले जाकर उस बच्चे पर आखलन करिए देखे एक फैक्ट सारी जीज़ें उसी पर बैठ जाएंगे ठेक है मैंने कहा आप से जन्म से पांच वर्स की अवस्था जो है सरीर तथा मस्तिस के लिए बड़ी ग्रहेंट सील होती है मतलब समझीएगा एक छोटा सा बालक है ठेक है आप उस बालक के सामने हर रोज गाली गलोज करते रहते हैं जैसे किसी मैं आपकी ही बात नहीं कर रहा हूँ किसी भी फैमली को आप देख लिजिए ठेक है चाहे गाली गलोज हो या अच्छी अक्टिविटीज हो ठेक है अगर एक्टिविटीज हो रही तो जो बालक होगा अच्छी चीजे सीखेगा और नहीं तो अगर आपके घर में हर रोज कहीं गाली गलोज हो रहा है ठेक है और बालक हमिसा वहां जा रहा है तो वह कहीं न कहीं जो गाली आओंगी वो भी सीख जाएगा उसकी जो capacity होती है वो कहा जाए उसकी जो छमता होती है सीखने की वो जर्म से 5 वर्स तक की जो होती है वो बहुत तीवर होती है तुरंत वो चीजों को सीख जाता है इसलिए ये कह रहे हैं कि पांच वर्स की अवस्था सरीर तथा मस्तिस के लिए बड़ी ग्रहर सील होती है अगली परिवासा फ्राइड महोदे के अनुसार ये कह रहे हैं मन सिय को जो कुछ भी बनना होता है प्रारम्म के चार्या पांच वर्स में बन जाता है द्यान दिजेगा आपने देखा होगा एक छोटा सा बालक जब होता होगा तो उसके अंदर की प्रतिभाएं जब चारिया पांच में होती है तो लोग आकलंग कर लेते हैं कि इसका जो दिमाग है यह बहुत तेज है करते होंगे नहीं करते होंगे तो आप आज से ही करना प्रारंब करते हैं और देख लिजेए कि क्या ऐसा हो रहा है ठीक है अगर ऐसा हो रहा है तो आप मान लिजेगा कहा जा रहा है मनुस्य को जो कुछ भी बनना होता है प्रारंब के चारिया पांच वर्स में बन जाता है यह बिल्कुल पंसे ही आख लेते हैं, तो यही चीजें फ्राइड महोदे कह रहे हैं, कि मनुस्य को जो कुछ भी बनना होता है, प्रारंब के चार या पांच वर्स में वो बन जाता है, ठीक है, अगली परिभासा, एडलर महोदे और क्रो एंड क्रो, क्रो एंड क्रो की परिभासा आप देखें, अगर सैस्वावस्था का जो बालक है, कह रहे हैं, कि जीवन का पूरा क्रम निस्चित होता है, अगर एक अच्छे सिक्षा दिक्षा में, उसे पालन पुस्ड किया जा रहा है, तो कही न कहीं, जो उसका जीवन का क्रम है, वहीं से वो धीरे-धीरORE अपना बढ़ कर देता है ठीक है जो 600 अवस्था का बालक है या नि जैसे अब ऐसा न समझेगा कि वो पईचावी से कमाना सुरू कर देता नो ठीक है यहाँ उम्मीद करते हैं यह भी आपके लिए महतपूर चीजे हैं कि आप से पूछ लिया जाता है कि किस अवस्था का बालक अपने भावी जीवन का निर्मार होता है या पूछ लिया जाता है कि से 100 अवस्था में बालक के भावी जीवन का निर्मार होता है या नहीं होता है ठीक है तो उम्मीद करते हैं कि सारी चीजे आपको समझ में आई होंगी ठेक है अच्छा यहां हमने जो चारों अवस्थाओं का निर्धारन किया है आप इस अवस्था को जिरूर देख लिजिएगा ठेक है बाकि अगर आपको कहीं कोई भी समस्या होगी तो मुझे आप जिरूर रोगत कराईएगा ठेक है हम हर संभाव आपका प्र करते हैं कि सारी चीजें आपको समझ मियाए होंगी आप अपना फेड़ बैग मुझे वस्था देजिएगा अगर किसी भी प्रकार की आपको दिक्कत होगी तो ठीक है तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट अगले वीडियो में तब तक के लिए ठैंक्स धनिवाद